दोस्तों, शाहरुख खान की फिल्म Pathaan का रिलीज से पहले जितना शानदार तरीके से बायकॉट किया गया था, अब उतना ही शानदार तरीके से फिल्म बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्म कर रही है। Pathaan फिल्म की तीन दिन की कमाई ने ही फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट बना दिया है और फिल्म Pathaan की सक्सेस पार्टी की पूरी तरह से तैयारी हो गई है, क्योंकि शाहरुख खान दिल से खुश नजर आ रहे हैं। दोस्तों, 25 जनवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान की फिल्म Pathaan और Pathaan फिल्म ने आज सिनेमाघरों में तीन दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। तो दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में Pathaan फिल्म के पूरे तीन दिनों के world wide box office collection के बारे में। अपने पहले तीन दिनों में यह फिल्म इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई कर चुकी है, वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड टोटल कितना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हो चुका है, तो दोस्तों बात करेंगे इसी के बारे में। बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, अगर बात करें फिल्म Pathaan की, तो जब से बेशरम रंग गाना रिलीज हुआ था तब से ही फिल्म विवादों में थी और फिल्म का बहुत ही ज्यादा बाइकॉट किया जा रहा था। एक तरफ शाहरुख खान के फैंस बहुत ही बेताबी से इंतजार कर रहे थे कि बस एक बार फिल्म रिलीज हो जाए, उसके बाद दिखाते हैं कि मजा कैसा आता है। और उसके बाद जैसे ही फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई तो वाकई शाहरुख खान की स्टारडम ने, शाहरुख खान के फैंस ने यह दिखा दिया है कि वाकई शाहरुख खान से बड़ा बॉलीवुड का किंग कोई भी नहीं है। जहां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि Pathaan फिल्म का जो बजट था वो लगभग 250 करोड़ रुपए का था। तो वहीं सिद्धार्थ आनंद ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था और फिल्म का वीएफएक्स बहुत ही शानदार था। जॉन अब्राहम का एक्शन, शाहरुख खान का एक्शन कमाल का था, सलमान खान की एंट्री वो भी जबरदस्त थी और दीपिका पादुकोण और शाहरुख खान की केमिस्ट्री उसको भी बहुत ज्यादा पसंद किया गया। और यही वजह है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर दिन ब दिन अपने कलेक्शन में उछाल मार रही है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है। दोस्तों, अगर मैं बात करूं फिल्म Pathaan के अभी तक के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो इसका जो डे वन का इंडिया में नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन था वो था सत्तावन करोड़ रुपए का। तो वहीं फिल्म ने पूरे वर्ल्ड वाइड में अपने पहले दिन 107 करोड़ रुपए की कमाई की थी। दूसरे दिन फिल्म का जो इंडिया में नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रहा वो रहा सत्तर करोड़ पचास लाख रुपए का। और दोस्तों, ये बिल्कुल ऑफिशियल रिपोर्ट है। दूसरे दिन का कलेक्शन इंडिया में 70 करोड़ 50 लाख रुपए, तो वहीं इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन रहा फिल्म का इक्यासी करोड़ रुपए का। दूसरे दिन ओवरसीज से फिल्म ने कमाए 32 करोड़ रुपए। और दूसरे दिन का जो टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रहा फिल्म का पूरे वर्ल्ड से वो रहा 113 करोड़ रुपए का। तो दोस्तों, अगर मैं बात करूं फिल्म के दो दिनों के इंडिया के नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो दोस्तों 127 करोड़ 50 लाख रुपए फिल्म ने दो दिनों में इंडिया से नेट कमा लिए हैं। तो वहीं फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन है वो लगभग एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए हो चुका है। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में दो सौ 20 करोड़ रुपए कमा चुकी है अपने पहले दो दिनों में ही और फिल्म अपने बजट तक पहुंचकर सुपरहिट साबित हो चुकी है। अब बात करूं दोस्तों मैं तीसरे दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज की ऑक्यूपेंसी थोड़ी कमी है, फिल्म के कलेक्शन में हमें थोड़ी गिरावट देखने को मिली है क्योंकि आज वर्किंग डे है, लेकिन कल सैटरडे और संडे फिर तूफान मचने वाला है। तो अगर बात करूं मैं तीसरे दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज जो इंडिया से नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो लगभग बत्तीस करोड़ रुपए का रहेगा। तो वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन रहेगा छत्तीस करोड़ रुपए का। वहीं अगर मैं ओवरसीज की बात करूं तो दोस्तों ओवरसीज से फिल्म आज लगभग अट्ठारह करोड़ रुपए कमाने वाली है और फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रहेगा आज पूरे वर्ल्ड से चौवन यानी कि चौवन करोड़ रुपए का। तो अपने पहले तीन दिनों में एक सौ उनसठ करोड़ रुपए फिल्म इंडिया से कमा रही है। वहीं फिल्म का इंडिया का ग्रॉस कलेक्शन एक सौ सतासी करोड़ रुपए हो जाएगा। तो वहीं फिल्म वर्ल्ड वाइड में दो सौ चौहत्तर, टू सेवेंटी फोर करोड़ कमा रही है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट हो चुकी है और फिल्म आने वाले टाइम में ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर होने के लिए पूरी तरह से तैयार है।